असना मालेकूम डॉक्टर साब जी मेरा नाम लक्षमन है डॉक्टर साब आपने एक मरतबा भारत में या फिर कहीं अपने बियान में इस प्रकार बताया था कि जो शुरूती और जो सिमरती जो शास्त्र है तो उसमें से ज़्यादा बहसत है कि आप शुरूती जो शास्त्रे उनको फौलो करें वैदास को फौलो करें बटाइम फॉलोविंग श्रीमत भगवदीता विकोज जब हमारे मानना है कि जब भगवान श्री कृष्णा आए तो उन्हों ने ये बताया कि जो लास्ट जो बुक है वो भगवान का गीत यानि श्रीमत भगवदीता है तो उसको मैं फॉलो करता हूं तो आपके मुताबिक जिस तरीके से आप कहते हैं कि नहीं आप वेदास को फॉलो करें तो मेरा आप से ये कोशन है कि आप भी जैसे एज़ा मुस्लिम अब हज़रत मुहमद मुस्तुफा स्लिल्लाहु अले वाले वाले बसलम की जो लास्ट बुक है जिनका उनका मानना है कि उनके उपर वो वही जाईो पुरी दुनिया उम्मत के लिए जो रहमत का वगेरा ये है जो आप कुरान मजीद को फॉलो करते हैं तो आप अगर खुदा की लास्ट बुक फॉलो करते हैं तो एज़ा आप परफेक्ट है और अगर मैं ऐसा करता हूं श्रीमत भगब नीटा को फॉला करता हूं त शुर्टी मतलब जो भगवान के तरफ तरफ से डिरेक्क आती है और स्मृती मतलब इन्सानों की लिए कि दोनों मेंसे शुर्टी झाभवान के तरफ से आती है वो उची किताब है अगर शुर्टी और स्मृती में तकinação है तो हम follow करेंगे शृती भगवान की किताब ना के समृती जो इनसान की किताब भाई साथ सवाल पुछते है कि मैं follow करता हूं भगवत कीता जो आखरी किताब है आप follow करते है पुरान जो मुहम्मद صلى लुद की आखरी किताब है तो फरक क्यों बाइसाब आपको थोड़ी गलत फेमी है कुरान मजीद मुहम्मद स्वालों की किताब नहीं है अल्ला की कताब है स्वारी बेलकुल साइड थोड़ी गलती है कोई प्रॉब्लम ने तो अगर मैं हिंदू से कहूं बिल्लम बगवानन से कैए न। शूती में आएंगा हम कहते हैं、 अल्ला का कलाम अगर अल्ला की कलाम और रसूल की बातों में हम कहते हैं через में टक्राओ है तो हम फॉलो करेंगे कुरान को सही अल्ला की रसूल की किताब रदीथ और Quran में कभी भी तक्राव ने हों जा लेकिन कभी-कभी हधीस variable होते मुझू भी होते अगर तक्राव है लेकिन लेकिन Quran और धीज़ दोनों का में follow करना च rzecz लेकिन higher level पे है Quran जिस तरीके से जो सिम्रती शास्त्र है सिम्रती का मलफ सिम्रन करना याद करना ठीक है जो याद किया वा तो अगर मैं आपकी परसेप्शन से बात करूँ तो जो कुरान मजीद है वो आप सलिए लिए लिए वाले वाले सलम को वही आई तो वो याद करते थे पिर वो सुनाते थे तो आप भी एक तरीके से सिम्रती शासर बोलो करते ये मेरा कोशन ने हम दोनों को याद करते है हदीस को भी याद करते हैं कुरान को भी याद करते हैं लेकिन याद करने में हम जानते हैं कि कुरान मजीद अल्ला का कलाम है कई मिसाल है कई प्रूफ है मैं लेक्षर दिया हूँ is the Quran God's word याद हम दोनों को करते है याददाश से थाबित नहीं कर सकेंगे तो सही हो ही ने सकती सही हदीश के भी कोई महदिस है वो बोलेंगे मैने सुना इन से फलाना से फलाने से फलाने से फिर जाएगा साबा इन के पास फिर जाएगा साबा के पास फिर जाएगा अल्ला के रसूल के पास उसी तरीके से कुरान मजजिद में भी मैंने सी का मेरे वालज से मेरे वालज ने से के उनके उस्ताद से जाएगा जाएगा फिर जाएगा साबा के पास साबा से जाएगा अल्ला के रसूल के पास अब समझ रहे ना अल्ला के तरफ से, एके रसूल के तरफ से तो सर इसी तरीके से जो हमारी जो किताब है شरीमत भागवन गीता वो भी जैसे आप जो first priority उन्युक्त मैं आप्कि कुरान ए मुजीड है तो इसी तरीके से हम भी जो सिमरत्य में जो perfect जो one है उसको शरीमत भगवद गीता समझते हैं जानता हूँ मैं लेकिन आप कोई भी हिंदू स्कॉलर से पीछे उससे पूछे शुरुतियों उचे के स्मृति वो कहेंगे शुरुति भगवद गीता जैसे सर शुरुति शास्त्रमें भी आ सकता है क्योंकि अगर वेदास के मुताबिक जो हमारे शुरु कृष्ण है भगवान के आउतार है तो भगवान ने जब खुद भगवद गीता को बोला तो वो फिर समर्ति में कैसे काम तो होगा वो आपके पंडी से पुछे भगवद गीता भगवद गीता मा भारत का एक पाथ है यह आप इनौ आप पॉलोवर प्रभुपात आप स्वामी प्रभुवद की गीता पडचुकाओं में ठंसलेशन पडचुकाओं में और मेरा उनसे जो श्री कृष्ण जो है श्री कृष्ण मिशन इसकॉन जो है जो है उनसे मेरा one-to-one डिसकेशन के गाथ है समझे ना उन्होंने भी माना अस्मृति है लेकिन क्या कहते प्रभुपादा क्या कहते वो पकवद गीता इस दे नेक्टर अफ वेदा येस नेक्टर नेक्टर अफ वेदा मतलब वेद का निच्चो आप बात करेंगा मैं बात करेंगा आपने सवाल पूछा मैंने पुछने दिया जवाब मैं दूँ या आप दूँ आप देंगे तब सुनेंगे जरूर तो स्वामी प्रभुपधा कहते है वो कहते कि वेद जिस तरीके इसे गाई है एक होती है स्मुर्थी जो भगवान के तरफ से है एक है इनसान के तरफ से लिखी गई किताब भगवान से लिटी के किताब का निचोड एक इनसान लिखे तो क्या भगवान के किताब से अच्छा हो सकता है और जवाब है नहीं बेलकुल नहीं है अगर भगवान की किताब कुरान मजीद है, एक इनसान उसको समराइज करके लिकेंगा, कोई भी तरजूमा का, कुरान का एक सिसद भी नहीं है, तो तरजूमा है वो इनसान के तरफ से, कुरान is the most untranslatable book in the world, क्योंकि कुरान इतनी महान किताब है, इनसान दब तरजूमा करता है, कोशिश करता है का उसका ग्लिम्स दे, तो कोई भी यह नहीं कह सकता है, कुरान का तरजूमा कुरान से बैतर है, ओई नहीं सकता है, तो जब मेरा भैस हुआ, इसको नहीं हो अगर डॉक्टर साब आ बिलकु सही कहते है, ठीकिन यह हमारा मानना है, तो मैंने उनसे कहा, अगर वेद कौंटरडिक करें, बगवद किसमें मानेंगे, वेद महीं मानना चाहिए अपको, कौंटरडिक नहीं किया तो अल्लग बात है, अब समझ रहे है, तो वेद is the highest book, सबसे उची बुख वेद है, वेद के बाद आते उपनिशद, समृति में, समित्री में सबसे यह है हिंदू स्कॉलर्स का कहना, मेरा कहना नहीं है, तो एक आत्मी गला सोचता है, उसकी सोच है, आप समझें, बड़ चाहे शुती में मानो, भगवद इता में मानो, या वेद में मानो, भगवद इता में भी लिखा है, चाप्टर नमबर 6, वर्स नमबर 20 में, वर्स नम आपके प्रबबदा की थाइस्याशनिय है। कि जोज वर्षिब देमिगोड दे विल गो तो देमिगोड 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 ते राम मत्यरिस्टिक पीपल वर्य वर्य वर्यरिस्टी टांस्लिशने स्वामी प्रपर्भु दा का संस्कृत थे 13 सर यह चप्तर नुमर 9 है शोरी वर्स नुमर 25 क्यांती देवा वरतान देवानती वह नहीं आप चप्तर नुमर 7 देखिए आप यू नहीं खोल आपको 709 में फर्रक लगते है क्या यह अची बात है मैं 7 कोट कर आप 9 में जा रहें यह बाइम नुट देमी गोट्स नुमर 25 को आपको कहा क्या मैं जो बोला सही जह नहीं देखो ना जी एक दम पर्फेक्ट यो तो क्यो आप लोग को दूसरी जगा लेके जा रहें नहीं नहीं सर भाइसा भाइसा अबलक्ष्मान भाइए अमसक महक्का साथ तो दो मैं कोट कर रहा हूं चाप नुमर शवन आप बोलतें चाप नुमर नएन मेरे पास कोई किताब नहीं मैं दिमाग से बात कर रहा हूं तो आप अगर मैं 7 कोट कर ओऊ आप लग नहीं नहीं डॉक्टर साप नुमर नाइन अरे बाय मैं भी मैं भी बहगवद गिता का स्टूडेंट हू पराव अन्हा, मैं स्वाम्मी प्रभु पदा नहीं, लेकिन मैं भी सुडेंट हूना, हूँ क्या नहीं, मैं मेरे दिमाग से कोट कर रहा हूँ, पराव अन्हा, तो आप मैं जब चैप्टर 7 कोट कर आप चैप्टर 9 पर क्यों जा रहें, तो मुझे लगा कि आपने वो जो जो लोग जो कौट किया ना, कि जो भूतों की पुजा करते हैं, भूतों के पास जाएंगे, पित्रों की पुजा करने, यांती देवा बरता, पित्र यांती पुजा बरता, पुति यांती बुते जा, यांती मत यजनों भी पाम, तो मेरे भगते हैं, वो मेरे पास आएंगे, इसलिए ना हम भूतो ना प्रेतो ना क्या बोलते हैं कि जो पित्र है जो मेरे एंसिस्टर है उनकी पूजा ना करते हैं ना डेमि गोट्स की भी पूजा ना करते हैं तो भगवाद गीता केती है करिश्न की पूजा करते हैं तो आप मानते हैं कि भूत परस्ती गलते मनते हैं? नौ, कृष्णा की मूर्ती रखना भगवत गीता के मुताबिक परफेक्ट है, चैप्टर नमर 12, जब अर्जुन ने पूछा, कि मैं किस की पूजा करूँ, तो भगवान ने चैप्टर नमर 12, दूसरे शुलोग में बताया कि अगर कोई मेरी साकार रूप की पूजा करता है, तो वो मुझे अतियंत प्रिय है, तो इसलिए मैं भगवत गीता को फॉलो करता हूँ, उसका मतलब भगवत गीता में कॉंटर डिक्शन है, अभी आपने कहा, कि भगवत गीता में लिक्या बुद्परसी खराब है, मैंने नहीं कहा सार, अरे आपके, आपके स्वामी प्रभ अगवान नहीं मानता, तिर वेक को मानता हूँ, आप अगर डेमिगोट का नीचे फुटनोट में पढ़ेंगे, उसमें लिखा है आइडल वर्शिप और सो, यस, मैं डेमिगोट की वर्शिप नहीं करता ना, आइडल की वर्शिप करते क्या नहीं, आइडल के मुताबिक आ वर्शिप दखिल अंधाजी नहीं करेंगें, तो लोग समझेंगें, आप यह मानते कि देमिगोट की पूज़ा करना करते हैं आप करते करा है उन्हां का रहे हैं, मैं का कर रहा हैं, आइडल की पूजा करता, मैं आइसाब उस्वाल मुष्शने रहें का, ये साएजिए गैर मुसलिम भाई मेरे सामने कड़ा है मेरे हिंदू भाई सामने कड़ा है मुसल्मान होता था ना मैं बोलता धर्या भाई क्योंकि तुम मेरे guest of honor है मैं सबर कर रहा हूं मैं आपकी हिज़त कर रहा हूं लेकिन हिज़त करने का मतलब नहीं क्या आप सब लोग का टाइम हजार लोग है दर मैं तो खाली वेद के बारे में कह रहा हूं मैं कह रहा हूं भगवद घीता के बारे में अगर भगवद घीत और वेद में टक्राओ है वेद में लिका है 35 अपनिशद चाप नमबर 4 वर्स नमबर 19 नातस्रिपतिमास्ती याजरुवेद चाप नमबर 32 वर्स नमबर 3 नातस्रिपतिमास्ती प्रतिमा मींस अक्स टांस्लेट करेंगे तो हो जाता है फोटोग्राफ पेंटिंग, आइडिल, स्टाच्यू नातस्रिपतिमास्ती वो खुदा, वो भगवान की कोई प्रतिमान ने, कोई फोटोग्राफ ने कोई पेंटिंग ने, कोई पिक्चर ने कोई आइडिल ने, कोई स्कल्प्ट्र ने अभी मैं कोट कर रहा हूँ वेदा अगर वेदा और भगवदीदा में टक्राओ है तो हिंदू मख़ब के इसाब से आपको फॉलो करना चे वेदा आप नहीं करते हैं, मैं जा करता हूँ मैं जब रसी ने कर सकता हूँ मैं भववदीदा फॉलो करता हूँ खरो ना, आपको जिसको फॉलो करने का है लेकिन मैं तो आपको बोल सकता हूं ना क्या मैं जानता हूं इल्म के बारे में आपको भगवद किता को फॉलो करने का है, स्वामी प्रभुदा को फॉलो करने का है स्वामी प्रभुदा को पूछने का है, मैं तोरी रोख सकता हूं मैं कैसकता हूँ किया आपके किताब में लिखा काया है आपको फॉलो करने कैए फॉलो करो मत कायो क्युकि कुर्रान में लिखा, क्वा एक राह फिस दीच तीच में कभी भी किषके साथ गढ़ जबरश्टी नहीं कर सकते मैं अपसे बात कर सकता हूँ माने तो अच्छी बात, नहीं माने तो महीं कहूँगा, no problem, मैं आपसे जगाने करूँगा, बड़ाबना, thank you, आप जाके फिर से तेकिक करो, बड़ाबना, मेरा काइटिरा क्या है, कोई मुझसे डिबेट करना चाहता है, तो मैंने टक्कर का लेका, और लोग बोलेंगा, बच शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी-शरी- पेंगागाओन मानते है। मैंने चार साल की उमर में Bhagavat Gita को रख दिया। मेरे डिबेट में एक शोक ने बोली Bhagavat Gita के बारे में। चार साल के उमर में by memory तो मेरा कहना ये है आप अगर चाहते हैं मेरे से कुख डिबेट करें तो मेरा मजमा दस लाग का है कम असकम दो फीसा तो ले क्या हो, बीस हजार आपके हिंदू में से कोई भी बीस हजार एकर्टा कर सकता है और मुझसे डिबेट करना चाहता मैं करूँगा बीस हजार वन्ट सिटिंग बराबर, और कई हिंदू है आपके जग्ई वासे देओ आपके रामदेव बाबा आपके शीशी रवी शंकर उनको मिलियन डॉलर देंगी तो भी ने डिबेट करेंगी मेरे साथ वो तो भूल जुक से कर लिए शीशी रवी शंकर ने और पश्ता रे मैं आप से डिबेट करूँगा तो लोग बलेंगे बच्चे से डिबेट कर रहा है समझें ना लिकिर मेरी इलतिजा है कि आप कुरान मजीद भी पढ़िये आपके स्वामी प्रभबात आप बोलते ने कुरान पढ़ने हराम हैं ने बोलते ना माशा तो मेरी इलतिजा है मेरी रिक्वेस्ट है मेरी खाईश है मेरे भाई से छोटे भाई से कमस कम अप कुरान मजीद का तरजुमा पढ़ो उसको मानना जरूरी नहीं है पराबना अब इतने घंटे आपने दिये मैंने आपको टाइम दिया मेरी रिक्वेस्ट है खुले दिल से कुरान मजीद पढ़ो उसके बाद कोई मजमूरी नहीं मानना है मत मानो आपको कोई इस तरीके से मैंने भगवद गीता पढ़ा एक बार नहीं कई बार और सबसे जादा पसंद मुझे स्वामी प्रभु पदा की भगवद गीता इस कोई है दनियवाद से बार नहीं तो आप तो कमस के बढ़ पढ़ो कुरान मजीद इंशा आल्ला जरूर पढ़ो मैं ज़्या इंशा आल्ला मैं इंटिदा करूंगा इंशा आल्ला थाल्ला थाद दे आल्दाक अल्ला